लगातार एक और क्यों जुकरा है तुंगनात मंदिर मंदिर समिती ने की पुना निर्माड की कवायत तेज पांच से छे डिगरी तक क्यों जुक गया मंदिर नमस्कार मेरा नाम है सचिना ठोड और आप देख रहे हैं न्यूजवर इंडिया पर हमारा खाश्यों आज अम बात करेंगे रूद प्रयाक के एशिया की सबसे उचाई पर स्थित्ष मंदिर तो उनात मंदिर भूद भसाव के लगातार एक तरव जुकता जा रहा है मंदिर के दिवारों पर मोटी मोटी दरारे आ गई है जब के मंदिर के सभा मंडप में छट से पानी रिस रहा है स्थानिय तीर्थ पुरोहित लंबे समय से मंदिर के पुरा निर्माड की मांग कर रहे है लेकिन उनका कहना है कि यहां निर्माड कार्यों में वन अदिनियम आड़े आ रहा है जिससे मंदिर का पुरा निर्माड नहीं हो पा रहा आया कुसराते हैं क्या बोले तीर्थ पुरोहित पुरा निर्माण को लेकर मंदर समिती ने कवायत तेज करती है। श्री बद्नीनाथ केदारनाथ मंदर समिती के अध्यक्ष अजिंद्र जय ने कहा कि तुगनाथ मंदर में बूदसाफ से मंदर को हो रहे नुकसान उनके संग्यान में हैं। और मंदर के पुना निर्माण के लिए गतवर्षा उनके द्वारा जो जियो लॉजिक्स सर्वे ऑफ इंडिया के तरफ से आएगा। वो लॉजिक्स सर्वे ऑफ इंडिया से अध्यान करवाया गया। जिसकी रिपोर्ट मंदर समिती के पास आ गई है। जबकि CBRI रुड की टीम ने भी तुगनाथ मंदर का अध्यान किया। इस टीमों की अधेनम रिपोर्ट से जो सुझास आ जा हुए उसके अधार पर ट्रीटमेंट का कार आरब किया जाएगा। आएए सुनाते हैं आपको कि क्या बोले बदरीनाथ के दारनाथ मंदर समिती के अध्यागा। सबस्के उचाई पर इस्तित। अध्यान करने के लिए कहा था उनकी अध्यान टीम है वहाँ पर गई थी उन्होंने अध्यान कर दिया है उनकी रिपोर्टे हमको मिल चुकी है उसके अलावा मैंने CBR अंतिम एक फाइनल उसके रिपोर्ट के लिए अध्यान के लिए CBR राई वुड़की को भी पत्र लिखा और CBR राई वुड़की की टीम ने भी आकर के अभी 10-15 दिन पूरू वहाँ पर अध्यान किया है उनकी रिपोर्ट भी हमको सिग्रिम प्राप्त हो जाएगी और जैसे उनके सुझाह होंगे जो भी उनके सलाह होगी उस सलाह के आधार पर हम जो भगवान तुगनात के मंद और हिंदूओं भक्तों की आस्था का केंद्र है मंदिर के अस्थित्व पर बढ़ते संगट को लेकर श्रद्दालू भी चिंतित है बराल तुगनात मंदिर्व का जिवन उधार जल्द होगा और मंदिर समिती ने ऐसा भरोसा दिया कि ये काम जल्द कर दिया जाएगा ऐसे अबडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूस वार इंडिया